हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बिल आइकान को प्रेस कर दे ताकि मैं जो भी नई वीडियो बनाऊ उसकी नोटिफिकेशन कूलर करनेक्शन के उपर और बोस तरह से आपको वीडियो को परशानी थे कूलर कर सकते हैं सारे खुलरों में लगब tane एक लग वाग तो फसफिक होता है दूसरा चौलू पंप होता है है इसी के लिए इसमें क III दिया होता है और फ्रेंट्स यह देखिए मैं इसका connection आप को बता देता हूं यह मेरे कि सुफ्क्वीड लगा हुआ है इसमें में दो सुछ लगे हुए एक तो कुलर को लेक्जर्टानक को आनाफ करने के लिए है दूसरा टुलू पंप को आनाफ करने के लिए यह मेरी केबिल है जो कि सप्लाइब रहे हैं जो कि मेरे स्विच बोर्ड से आया हुआ है इसको और इसमें इस हमारे स्विच बोर्ड में गया हुआ है जिसमें कनेक्शन मैं अंदर से खोल के आपको दिखाता हूं किस तरह से किये हुए है फ्र्षेंट यह मेरे निकली हुई है इससमें एक और टूलू पंप दोski करके स्प्लाइब वाय तुलू पंप का एक वाइर और एक जास्ट फैन का एक वाइर दोनों को आपस में टुइस्ट करके सप्लाई वाईर के नूटल से कनेक्ट कर दिया है और इसमें टेप लगा दिया यह बिल्कुल अलग है आप फ्रेंट्स जो सप्लाई वायर से फेज आ रहा था मैंने यहां पर स्विच पे लगाया और इधर से एक शार्टिंग लगा के इस स्विच पे दिया है जो मेरा फेज आ रहा था सप्लाई वायर से वो यहां पर आया है यहां पर कनेक्ट है इस टर् सब्लाई वाइट से न्यूटल आ रहा था वो तो डिरेक्ट चला गया अब वेज आ रहा था फेज इस तर्मिनल पहे आया है यहां से शारींग होगा कि यहिए जब मैं इस स्विच्ट करऊए औहला feld जा आ यहां वी वाईट से जो फेज आ रहा था जब मैं इस स्विच को आन करूंगा तो यहां से मेरे टुलू पंप को चला जाएगा फ्रेंड से मैं एक बार और बता देता हूँ टुलू पंप का एक वायर और एक्जास्ट का एक वायर दोनों को आपस में ट्विच्ट करके सप्लाई वायर जो आने वाला जो सप्लाई वायर है उसके न्यूटल से कनेक्ट करके आपस में ट्विच्ट करके टेप लगा दिया है जो सप्लाई वायर से फेज आ रहा था वो यहां पे कनेक्टेट है और यहां से एक छोटा सा तार इस टर्मिनल पर connected है आप मैंने exhaust fan का दूसरे wire को यहाँ पर connect किया है और टुलू pump के दूसरे wire को यहाँ पर connect किया है जब मैं 이 switch को on करूँगा तो phase यहाँ से यहाँ जाएगा exhaust fan आने हो जाएगा जब off करूँगा तो आफ हो जाएगा यह connection हो गया friends, मैं इसको बंद कर देता हूँ, close कर देता हूँ, और फिर इसको आन करके आपको दिखाता हूँ यह तो प्रेंट दे मैंने यह supply wire को लगा दिया है, अपने extension board में लगा दिया है, supply board में, अब यह मेरा fan का switch था, यह fan का switch था, यह तुलू pump का switch था, यह मेरा exhaust fan देखिए, आन है, आफ है, अब मैं इसको आन कर देता हूँ, यह देखिए, मेरा fan यह चलने लगा, यह आफ कर देत और यह देखिए, मेरा टुलू pump है, मेरा तुलू pump को आन कर देते हैं, यह मेरा टुलू pump चल लिया, यह देखिए, इस तरह से friends आप अपने cooler के connection कर सकते हैं है Oh मैंने से पहले भी वीडियो बनाए था आप उसको भी देख सकते हैं औरो यह मैंने लुआ बनाया है डिसको देख सकते हैं वह भी मैंने बताया है था तो उसमें बहुत सारे लोगों ने तो believed in लोगों ने अपने काना में ठुलू को कूलर को कूलर का कनेक्शन किया और अगर उसमें ना समझ में आई इसलिए मैंने वीडियो बनाए तो आप इससे भी कनेक्शन कर सकते हैं